जैसे ही आप वीडियो यहाँ पर अपलोड करोगे तो यहाँ पर उसके बाद आपको यहाँ पर altered content यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करो यहाँ पर Yes और नो देखने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यस करना है, नो करना है, कैसे पता करें, कैसे करना है, क्या करना है, यस करना है कि नो करना है, नो किया तो क्या होगा, यस किया तो क्या होगा, सब कुछ आज की वीडियो में जानने वाले हैं। हर दोस्तों कैसे हैं आप सब, मैं हूं विक्की। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूट्यूब के एक नए बहुत ही खतरनाक अपडेट के बारे में, जो कि है अल्टर्ड एंड सिंथेटिक कंटेंट। ये क्या है भाई, altered content क्या है, इसमें यस कब करना है, नो कब करना है और ये क्यों आ रहा है, इसके पीछे का रीजन क्या है, सब कुछ आज की इस वीडियो हम समझने वाले हैं। जब भी आप अपने वीडियो को अपलोड करोगे ना, जब भी अब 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 से आप वीडियो अपलोड करोगे ना, तो Yt studio में अपलोड करने के बाद या फिर अपलोड करते समय आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, अल्टर्ड एंड सिंथेटिक कंटेंट। ठीक है, तो altered content आखिर क्या भाई, अगर आप अगर आप इसको सही से नहीं करते हो, अगर आप यस की जगह नो कर देते हो तो भाई आपका चैनल भी डिलीट हो सकता है। अगर आप यस की जगह नो कर देते हो तो भाई साहब आपके चैनल का जो मोनेटाइजेशन है उसको भी यूट्यूब डिसेबल कर सकता है। इतना ज़्यादा कड़ा यहाँ पे रूल लग चुका है, लेकिन ये क्यों लगा है और ये क्यों ज़रूरी है, आज की इस वीडियो में हम बारीकी से समझने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा कमाल की और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से एक लाइक करो, चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि मैं जब भी नए वीडियोस अपलोड करूँ आप इसको सबसे पहले देख सको। यस, ठीक है, अब चलिए बढ़ते हैं वीडियो के आगे और जानते हैं कि altered content आखिर है क्या भाई। आज के टाइम पे altered content क्यों आया? altered content आज से दो तीन महीने पहले ही आ चुका था, ठीक है, चार महीने पहले ही आ चुका था, लेकिन वो क्या था कि डेस्कटॉप साइट के लिए था। लेकिन अब ऑफिशियली हर, हर यूट्यूब एप्लीकेशन के ऊपर, Yt studio में और यहाँ पे हर जगह यहाँ पर ये जो altered content है उसको यहाँ पर रोल आउट कर दिया गया है, हर जगह यहाँ पे इसको पब्लिश कर दिया गया है, हर जगह यहाँ पर ये लागू हो चुका है। तो यहाँ पर आप मोबाइल से वीडियो अपलोड करो या फिर Yt studio से वीडियो अपलोड करो या फिर आप यूट्यूब एप्लीकेशन से वीडियो अपलोड करो या फिर आप डेस्कटॉप से वीडियो अपलोड करो, आपको यहाँ पर आएगा ही आएगा altered content और आपको यहाँ पे सही सेलेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, आपको यहाँ पे पता होगा कि आज के टाइम पे एआई का ज़माना है भाई, एआई का ज़माना है, ठीक है ना। तो बहुत सारे लोग एआई का यूज़ करके रील्स बना रहे हैं, तो बहुत सारे लोग एआई का यूज़ करके ऐसे ऐसे वीडियोस बना रहे हैं जो यू जो आ, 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 आज के टाइम पे यहाँ पे एग्जिस्ट ही नहीं करता, ऐसे ऐसे वीडियोज़ को लोग बना रहे हैं, ठीक है ना। एआई का यूज़ करके बहुत सारे काम कर रहे हैं एआई का यूज़ करके। तो भाई सब बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन बढ़ चुका है। तो इसीलिए इसी चीज़ को कर, आ, इसी चीज़ को पहचानने के लिए, इसको क्लियर करने के लिए कि हाँ ये जो चीज़ है वो ए आई से बनाया हुआ है, एआई से बना बनाया चीज़ है, एआई से बनाया हुआ वीडियो है, इसको क्लेरिफाई करने के लिए, इसको यहाँ पे सही से बताने के लिए लोगों को जो वीडियो देख रहे हैं, इसके लिए आया है यहाँ पे altered content, राइट। अब आपने समझ लिया कि अल्टर जो कंटेंट है उसको यहाँ पर क्यों रोल आउट किया गया है, क्यों लेकर आया गया है, तो यही मेन इसका रीज़न है। अब जानते हैं कि इसको कब यस करना है, कब नो करना है, ठीक है, जो कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, जिसको अगर आप सही से नहीं करते हो तो भाई साहब यूट्यूब क्या करेगा कि आपके चैनल को डिलीट कर सकता है, और प्लस अगर आपके चैनल को डिलीट ना करे तो भैया आपका जो चैनल मोनेटाइज है उसको यहाँ पे डिसेबल कर सकता है, ठीक है। तो आप इतना समझ गए। अब जानते हैं कि कब यस करना है कब नो करना है। यहाँ पर कुछ रीजन दिए हुए हैं, कुछ यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं जिसको आप पढ़ के समझ सकते हो कि यस करना है या फिर नो करना है। Makes a real person appears to say or no do something that they didn't so say or do. इसे कहने का मतलब ये है कि आप एक ऐसी वीडियो बना रहे हो जिसमें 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 आप एआई का यूज़ करके ऐसा काम कर रहे हो। मान लो यहाँ पे कोई ऐसा बंदा है, कोई ऐसा बंदा है जिसने कुछ नहीं बोला है, जिसने नहीं बोला है जो आप वीडियो में बुलवा रहे हो, ठीक है ना। आ, एक आ, आपने कोई किसी बंदे को लिया, किसी सेलिब्रिटी को लिया और उससे कुछ और बुलवा रहे हो जो एक्चुअल में उसने नहीं बोला है, जो असलियत में उसने नहीं बोला है, लेकिन आप उसको बुलवा रहे हो वीडियो में एआई का यूज़ करके, तो वो उसमें आपको क्या करना है कि यस करना है। अगर ऐसी वीडियो अगर आप बना रहे हो तो यस करना है, राइट। यहाँ पर alter footage of of a real event और प्लेस, अगर आप रियल इवेंट जो भी यहाँ पे uh, सच्चाई असलियत में हुआ है, जो घटना हुआ है, लेकिन जो घटना का जगह को आप बदल दे रहे हो, ठीक है ना, जहाँ जो काम हुआ है उस जगह को आप बदल दे रहे हो, प्लेस को रिप्लेस कर दे रहे हो, बदल दे रहे हो एआई का यूज़ करके, तो दोस्तों उसमें भी आपको यहाँ पे एआई यस करना है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे generate realistic looking looking scenes didn't not actually occur, ऐसे कुछ रियलिस्टिक सीन्स आप जनरेट कर रहे हो जो कि एक्चुअल में होते हुआ ही नहीं है, तो भैया आपको इसमें यस करना है, ठीक है। इतना आप समझ गए, मोटा मोटी हम यहाँ पर समझ सकते हैं कि जिस चीज में, जिस वीडियो में आप एआई का यूज कर रहे हो तो दोस्तों उसमें आपको यस करना है। अगर आपको इसको अच्छे से समझ में समझना है तो यहाँ पर और भी एग्जाम्पल है, व्यू एग्जाम्पल पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर व्यू एग्जाम्पल आ जाएगा। जिस चीज़ में आप एआई का यूज़ नहीं करें उसमें आपको नो करना है। तो यहाँ पर आप और अच्छे समझ सकते हो एग्जाम्पल्स ऑफ अल्टर और, और सिंथेटिक कंटेंट। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिसको आप पढ़ के यहाँ पे समझ सकते हो। जैसे यहाँ पे doesn't required disclosure by creators, does required disclosure by creators, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें क्या है कि डजंट रिक्वायर्ड, इसमें कोई ज़रूरत नहीं है डिस्क्लोज करने की कि हाँ यस करना है या फिर नो, इस, इसमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं है यस करने की। यहाँ पे कुछ ऐसे यहाँ पे दिए हुए हैं क्या कि अप्लाइंग ब्यूटी फिल्टर्स, जब आप अपने वीडियो में कुछ ब्यूटी फिल्टर्स डालते हो, ब्यूटी फिल्टर्स को अप्लाई करते हो कि अपने अपने आप को सुंदर दिखाने के लिए, गोरा दिखाने के लिए, तो दोस्तों इस चीज़ में आपको बिल्कुल भी यस नहीं करना है, नो कर देना है। यहाँ पर सिंथेटिकली जनरेटिंग और extending backdrop to stimulate moving car, ठीक है ना। इसी कहने का मतलब ये है कि मान लो यहाँ पे कोई कार चल रहा है उसके और आप उसके पीछे यहाँ पे आवाज़ देके यहाँ पे इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो इस चीज़ में भी आपको यस करने की जरूरत नहीं है, नो कर सकते हो। Using effects to enhance previously recorded audio, अगर आप अपने ऑडियो को इनहेंस कर रहे हो, अपने वॉइस को इनहेंस कर रहे हो वीडियो में, अपने वॉइस को और भी ज़्यादा मतलब इफेक्टिव बना रहे हो और भी ज़्यादा इनहेंस कर रहे हो, तो दोस्तों इसमें भी आपको यस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। Using an AI to generate animation of a missile in a video, अगर आप एआई का यूज़ कर रहे हो अपने वीडियो में मिसाइल जनरेट करने के लिए, तो उसमें भी आपको यस करने की कोई ज़रूरत नहीं है ना। ये तरह कि यस नहीं करना है। अब जानते हैं कि यस किस चीज़ में करना है, does required disclosure by creator, ठीक है। तो यहाँ पर हम जानते हैं कि डिजिटली जनरेटिंग जनरेटिंग और alternating content to replace the face of One individual with another. तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि अगर आप आपने यूट्यूब पे वीडियो देखा होगा डीप फेक वाले, ठीक है, डीप फेक वाला वीडियो आपने देखा होगा, मतलब कि बॉडी किसी और का है, फेस किसी और का लगा दिया, तो वैसा वीडियो आपको नहीं बनाना है कि आप मान लो यहाँ पे किसी और के बॉडी में किसी और के क्रिएटर किसी और के फेस लगा दे रहे हो। मान लो यहाँ पे मेरा बॉडी है, आपने यहाँ पे भी लगा दिया शाहरुख खान का फोटो, शाहरुख खान का आपने फेस यहाँ पे मेरे में चिपका दिया, तो यहाँ पर ये हम शाहरुख खान बन गए। तो ऐसा वीडियो आपको नहीं बनाना है। ऐसा वीडियो अगर बना रहे हो तो आपको यस जरूर से सिलेक्ट करना पड़ेगा, ताकि लोगों को पता चले कि ये एक्चुअल में शाहरुख खान नहीं है, ये एक्चुअल में वो, वो सेलिब्रिटी नहीं है जिसको वो देख रहा है, राइट। इसके बाद आप यहाँ पर जानते हैं digitally altering a famous car car chase scene to include a celebrity who doesn't in the original film. यहाँ पर ये बोल रहा है कि ऐसी कोई कार आप दिखा रहे हो जिसमें कोई आ, कोई कोई, कोई सेलिब्रिटी यहाँ पर चला रहा है उस कार को, ऐसी कोई कार दिखा रहे हो जिसमें कोई सेलिब्रिटी वो कार को चला रहा है, लेकिन एक्चुअल में वो कार सेलिब्रिटी नहीं चला रहा है, एक्चुअल में वो बंदा वो कार नहीं चला रहा है। तो दोस्तों ऐसी वीडियोज़ में भी आपको यस करना पड़ेगा, right. Now stimulating audio to make it sound as if a medical professional give advice when the professional did not actually give that the advice. मान लो आपने Instagram के ऊपर या फिर आपने यूट्यूब के ऊपर ऐसी वीडियो देखी होगी कि कोई वकील बन जाता है, कोई डॉक्टर का जो एआई फोटो होता है, डॉक्टर का एआई फोटो, तो उसको ना क्या करते हैं ना कि एआई की मदद से ना उसको यहाँ पे मूवी लिफ्ट जो है ना वो मूव करने लगते हैं। यहाँ पर आप वीडियो देख सकते हो, ठीक है ना, इस तरीके से। और यहाँ पे टेक्स्ट टू स्पीच का जो यहाँ पे ऑप्शन जो होता है, जो ऐप बहुत ज़्यादा आ चुका है, टेक्स्ट टू स्पीच वाला ऐप को यहाँ पे यूज़ करके और टेक्स्ट टू स्पीच यहाँ पर लगा देते हैं और वहाँ पे वो एडवाइस देता है, जो एआई डॉक्टर वो एडवाइस देता है। तो उस तरह के जो वीडियो अगर आप बनाओगे ना तो आपको यस करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर उसके बाद आप जानते हैं showing realistic depiction of a missile fire towards a real city. यहाँ पर आप एआई की मदद से कुछ ऐसी वीडियोस बना रहे हो जिसमें जिसमें कोई मिसाइल कोई मिसाइल किसी कोई किसी जगह जगह के ऊपर, किसी शहर के ऊपर यहाँ पे आ, मिसाइल हमला कर देता है, मिसाइल को छोड़ दिया जाता है, लॉन्च किया जाता है, लॉन्च कर दिया जाता है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा हुआ नहीं है, लेकिन आप वीडियो में दिखा रहे हो कि ऐसा हुआ है, आ, आ, किसी जगह के ऊपर, किसी असली जगह के ऊपर मिसाइल गिरा के वीडियो में दिखा रहे हो। तो दोस्तों ये जो है इसमें आपको बिल्कुल भी नो नहीं करना है, यस करना है, ठीक है ना। तो ये सब जो जो चीज़ें हैं ना, ये, ये इसको अगर आप खुद से पढ़ोगे ना तो और अच्छे से समझ पाओगे। बाकी जो मैंने मेरे को जो समझाना था वो मैंने बहुत अच्छे से समझा दिया है। I think आपको अच्छे से समझ में आ गया है कि जब आप वीडियो अपलोड करो तो कब आपको यस करना है, कब आपको नो करना है। क्योंकि दोस्तों ये जो सवाल है ना वो सबके मन में वो सबके मन में बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर उठ रहा है। तो मैंने यहाँ पे सोचा चलो इस पर वीडियो बनाते हैं और सबके मन की जो बात है उसको हम खत्म करते हैं, सबके मन के जो सवाल है उसको हम सॉल्व करते हैं, ठीक है ना। तो I think आपको समझ में आ गया होगा कब आपको यस करना है, कब आपको नो करना है। जब भी आपको इस तरह का सिचुएशन आपको देखने को मिले तो आपको यहाँ पे यस नहीं करना है, नो करना है, यस करना है, नो करना है। आपको अच्छे से समझ में आ गया है कि आपको क्या करना है। तो I think आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आ गया तो जल्दी से एक वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करो ताकि मैं जब भी नए वीडियो अपलोड करूँ आप उसको सबसे पहले देख सको। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।